हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं रश्मि और आप देख रहे हैं अपना चैनल Rashu corner. तो आज का जो वीडियो वो होने वाला है वो है होम फेशियल के ऊपर, क्योंकि अभी भी बहुत सारी चीज़ें अनलॉक हैं, बहुत सारी चीज़ें आप अभी भी सेफ्टी के अकॉर्डिंग यूज़ नहीं कर सकते हो। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं या बूढ़े बुजुर्ग हैं तो आपको पार्लर नहीं के बराबर ही जाना चाहिए। तो उस हिसाब से मैंने एक facial kit आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ यहाँ पर, ताकि आप घर बैठे बैठे अपने फेशियल कर सकते हो। तो वो है, अगर आपके घर में कोई शादी है, पार्टी है, फंक्शन है, कुछ भी है, तो आप उस किट को स्टार्ट कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा इफेक्ट देती है। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं उस वीडियो को। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। खासकर उनके साथ ज़रूर शेयर करना जिनके अभी न्यूली शादी हुई है या शादी होने वाली है, या आप किसी पार्टी में जाने वाले हो या कोई पार्टी ज्वाइन करने वाले हो, तो ज़रूर उनके साथ शेयर करना। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वो जो किट है मेरा वो है ये VLCC का Party glow facial kit. काफ़ी अच्छा है ये। इसका मैं डिटेल रिव्यू आपको साथ साथ में देती हुई चलूँगी, बाद में आप देख सकते हो आगे चल के। तो आप ज़रूर इस वीडियो को लास्ट तक देखना और मुझे बताना आपको कैसा लगा इसका इफ़ेक्ट, और ज़रूर यूज़ करना क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बजट फ्रेंडली है, आपके बजट में आ जाएगा और 2-3 बारी तो आप सिंगल यूज़ कर ही सकते हो इसको बहुत अच्छे तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं उस वीडियो को बिना देरी किए हुए।
तो ये है VLCC का instant party glow facial kit, जिसमें टोटल 6 स्टेप हैं, मतलब 6 छोटे छोटे ट्यूब दिए गए हैं जिससे आप 2 बारी अपना फेशियल कर सकते हो। अगर आपको इंस्टेंट ग्लो चाहिए, अचानक से कोई प्लान बन गया या तीज का फेस्टिवल आ रहा है, अगर आप घर बैठे कुछ फेशियल करना चाहते हो तो ये वाला facial kit बहुत ही ज़्यादा ऑसम है। एक दो चीज़ें इसकी थोड़ी बहुत मुझे पसंद नहीं आई, वो मैं आपको आगे बताऊँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने फेशियल स्टेप को वन बाय वन। हेलो दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके पहले स्टेप से। तो पहला जो है ये छोटे छोटे 6 ट्यूब में रिसीव हुआ था, आगे मैंने आपको पहले बता दिया है। तो इसका पहला स्टेप है क्लींजिंग का। बहुत छोटा ट्यूब है, पहले देखने में लग रहा था कि 3-4 बार यूज़ हो जाएगा, लेकिन यूज़ करने के बाद पता चला कि आप 2 बार इसे कर सकते हो। तो पहला जो स्टेप है वो है क्लींजिंग का। अच्छे से आपको इसको स्प्रेड कर लेना है अपने फेस पे। देख सकते हो एकदम मिल्क के कंसिस्टेंसी में ये है, पूरा अच्छे से स्प्रेड हो जाता है। और अभी आप मेरा फेस देख रहे हो कितना डल है, और आफ्टर फेशियल भी आप देखोगे क्या असर होता है। इंस्टेंट ग्लो प्रोवाइड करता है ये facial kit. स्पेशली तीज वगैरह आ रही है तो अगर आप बाहर जाना कंफर्टेबल नहीं हो तो आप घर पे ही ये फेशियल बहुत आसानी से कर सकते हो। तो अच्छे तरीके से आपको 2-3 मिनट तक इसको अपने फेस पे अपवर्ड मोशन में अप्लाई करना है ताकि आपकी जो पोर्स की गंदगी है वो निकल जाए। और उसके बाद आप इसको जेंटली करके साफ़ कर लो। एक वाइप्स रखो अपने पास, वाइप रखो, वेट वाइप्स रखो, गीला वाइप्स, उससे आप अच्छे तरीके से इसको पोंछ लो उसके आगे के फेशियल के फेस को तैयार करने के लिए। इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है पूरे facial kit का वो है Indian barberry, saffron, mulberry, hazelnut, बहुत सारी चीज़ें हैं। पपाया सीड्स है इसके अंदर, ग्लो प्रोवाइड करता है, तो बहुत सारे टैन रिमूवल चीज़ें भी हैं इसके अंदर। बहुत अच्छे तरीके से ये काम करती है आपके चेहरे पे। इंस्टेंट ग्लो है तो कुछ ना कुछ तो इसके अंदर ख़ास चीज़ होगी। देख सकते हो कितनी गंदगी निकली है मेरे चेहरे से। इसके बाद हम अपना सेकंड स्टेप करेंगे। यार इसकी प्राइस जो है ना अलग अलग साइट पे अलग अलग है। नायका पे 200 में मिल रही है, अमेजोन पे 175 रुपीज़ में मिल रही है। तो चलिए सेकंड स्टेप स्टार्ट करते हैं। अब यूज़ करेंगे हम स्क्रब को। स्क्रब के अंदर बहुत ही माइल्ड पार्टिकल्स थे, काफ़ी अच्छा लग रहा था स्क्रबिंग करने में। तो इसको स्क्रब को आप अपने फेस पे 2 से 3 मिनट से ज़्यादा मत करो, थोड़ा हार्ड स्क्रब है आप देख लो, लेकिन इसके पार्टिकल्स मुझे काफ़ी पसंद आए। इसके स्मेल थोड़ी बहुत वो वाली नहीं थी, वाव वाली फीलिंग नहीं थी, मतलब थोड़ी बहुत चुभ रही थी स्मेल, उस टाइप की थी, लेकिन अच्छा है, कोई बात नहीं। स्क्रब है तो आपको 2-3 मिनट से ज़्यादा हार्डली यूज़ नहीं करना चाहिए। अच्छे से आप इसको स्क्रबिंग कर लो, बहुत अच्छे ध्यान से, एकदम अपवर्ड मोशन में ही करना, और उसके बाद 2-3 मिनट के बाद इसको धो लेना, क्योंकि मैंने फास्ट फॉरवर्ड किया है तो आपको जल्दी जल्दी दिखेगा। तो मैं यहाँ बात कर रही थी कि ये टोटल 60 ग्राम की क्वांटिटी में रिसीव होता है, 6 ट्यूब आपको मिलते हैं। इसके इंग्रेडिएंट भी मैंने आपको बता दिया है। ये आपके स्किन को ब्यूटीफुल बनाती है और ऑल स्किन टाइप है, हर स्किन टाइप वाले से यूज़ कर सकते हैं। क्लींजर है इसमें, फिर उसके बाद स्क्रब है, और भी आगे जो चीज़ें हैं मैं आपको बारी बारी से बताती हुई जाऊंगी। स्क्रब में जो इन्होंने यूज़ किया है वो है इंडियन बर्बरी फेस स्क्रब के लिए किया है जो इन्होंने यूज़, उसका मेन इंग्रेडिएंट यही है। ये सब फेस के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रखता है। जो भी नेचुरल चीज़ें हैं ना, VLCC के और भी ज़्यादा वेरिएंट हैं, डायमंड है, गोल्ड फेशियल है, लेकिन ये Party glow इसलिए मैंने परचेज किया है क्योंकि मुझे तीज ओकेजन पे फेशियल वगैरह करने के लिए आपको बताना था कि तीज पे आप घर बैठे अच्छा ग्लो फेस कैसा कर सकते हो आप, इसलिए। तो स्क्रब 2-3 मिनट करो। ये फास्ट फॉरवर्ड वीडियो है, 2-3 मिनट ही करना आपको, इसमें तो आधा मिनट का ही वीडियो दिखेगा। स्क्रब करने के बाद ही आप देखोगे बहुत ही अच्छे तरीके से ये आपके स्किन को रिफ़्रेश कर देता है, एक्सफोलिएट कर देता है, जितने भी टैन हैं आपके रिमूव हो जाते हैं। आप मेरी स्टार्टिंग की वीडियो और अभी की स्क्रब के बाद वाली देखोगे तो लगेगा आपको अभी मैं बहुत अजीब लग रही हूँ <laughs> तो आगे आप स्किप करके बढ़ा के देख सकते हो वीडियो। स्क्रब करने के टाइम में यही होता है, आपको अपने जो रिंग फिंगर है उससे आपको अपने आइज़ के ऊपर भी स्क्रब करना चाहिए, क्योंकि हम लोग आई मेकअप भी बहुत करते हैं। तो ये आप देखो स्क्रब के बाद ही कितना ज़्यादा अच्छा निखर के आया है स्किन। इसके बाद इन्होंने दिया है जेल मॉइस्चराइज़र।
जिससे आपको मसाज करना है। अबाउट 8 to 10 minutes तक आपको इसको मसाज करना है। इसका मेन इंग्रेडिएंट है सैफरॉन। सैफरॉन आपको पता ही है कि आपके स्किन के कलर को निखारने में बहुत ही ज़्यादा मदद करती है, तो सैफरॉन है ये। इसके ट्यूब पे नाम ही लिखा हुआ है सैफरॉन मसाज जेल। तो आपको इसको 10 मिनट तक आपको करना है, फिर आपको कॉटन वाले वाइप से इसको हटा देना है। इसकी एक चीज़ मुझे समझ नहीं आई कि इसने थोड़ा बहुत, आगे मैं बताऊंगी स्टेप मुझे थोड़ा बहुत उल्टा सीधा लग रहा था, लेकिन फिर मैंने देखा कि जैसा लिखा है वैसा ही करते हैं, उससे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। ये आपके टेक्सचर को इम्प्रूव करेगा, ऑल स्किन टाइप है, बहुत अच्छे तरीके से स्किन में ऑब्जर्व हो जाता है, आपके स्किन के dead cells को हटाएगा, बहुत अच्छे तरीके से आपके टेक्सचर को इम्प्रूव करेगा। आप देख सकते हो, थोड़ा बहुत स्टेप कर लो, ये सब तो बेसिक स्टेप सभी लोगों को आते हैं जो मसाज के स्टेप हैं। एक दो पिंपल्स हो गए हैं मेरे यहाँ पे, जब बारिश का मौसम होना था तो अभी गर्मी हो रही है और गर्मी के मौसम में यहाँ कोलकाता में बारिश हो रही थी, तो काफ़ी उल्टा पुल्टा मौसम चल रहा है, उस वजह से ही स्किन पे असर हो रहा है ये बहुत ज़्यादा। इस तरीके से आप एक गीले वाइप से इसको भी हटा लीजिए। अब हम आते हैं अपने फोर्थ स्टेप पे। फोर्थ स्टेप भी करते समय हमें बहुत, मैं सोच रही थी कि यार जेल जब इन्होंने मसाज करने के लिए दिया है तो फिर फोर्थ स्टेप वाला क्यों दिया है। मैं आपको दिखाती हूँ। यह है स्निग्ध फेस क्रीम, जो कि इसका मेन इंग्रेडिएंट है। इसका मेन इंग्रेडिएंट है आपको मलबरी, जो कि आपके स्किन को बहुत ही अच्छा रिजुविनेट देती है और ब्राइट करती है आपके स्किन टोन को, हेल्दी स्किन बनाती है मलबरी। तो इससे भी उन्होंने कहा था कि इस क्रीम से भी आप मसाज करना 10 से 15 मिनट, उसमें लिखा हुआ था कि 10 से 15 मिनट तक मसाज करना है इस क्रीम से। जेल से भी मसाज करनी है और क्रीम से ही। तो जेल जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा मुझे पसंद आया था, वो काफ़ी मतलब बहुत जल्दी ऑब्जर्व हो गया था। क्रीम से ना क्या हुआ कि 1-2 मिनट के बाद मुझे वो पसीना आने लगा फेस से, फिर मैंने इसको वाइप करके हटा दिया। फेस क्रीम के बाद क्या होता है कि इन्होंने दिया है आपको फेस पैक लगाने के लिए, जो कि ग्लो फेस पैक है। 20 मिनट्स आपको लगाना होता है। इसको अच्छे से आप वाइप्स कर लो। उसके बाद आप बढ़ते हैं हम फिफ्थ स्टेप के तरफ। इसका नाम है इंस्टा ग्लो फेस पैक। थोड़ा सा क्रीमी टेक्सचर का है, पर स्प्रेड बहुत जल्दी से हो गया था। ये मुझे अच्छा लगा, इसकी स्मेल भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया थी।
इस तरीके से आप इसको स्प्रेड कर लो। सबसे बड़ी बात है ये facial kit ना मतलब ऑल ओवर आपके स्किन को फ़ायदा ही पहुंचाएगी, आपके पिगमेंटेशन को दूर करेगी, ब्राइट करेगी, स्मूथ करेगी। अगर आपके पास इंस्टेंट कोई पार्टी प्लान है तो आप 1 घंटा पहले भी इसको यूज़ कर सकते हो। काफ़ी अच्छे तरीके से आपको हाइड्रेट करती है, रेडिएंट बनाती है, आपके स्किन को सॉफ्ट बनाती है, सपल बनाती है, मतलब बहुत अच्छा वाला है। घर बैठे बैठे आप ईज़िली इसको कर सकते हो, कोई भी झंझट नहीं है। तो इस तरीके से फेस पैक को लगा के आप 15-20 मिनट तक इसको छोड़ दीजिए। फेस पैक लगाने से ज़्यादा बढ़िया मुझे लगा, मुझे थोड़ा सा फेस पैक को मैं अगर नंबर देना चाहूँगी तो 5 में 3 देना चाहूँगी। फेस पैक मुझे कुछ ज़्यादा ख़ास नहीं लगा और वो क्रीम भी मुझे ज़्यादा ख़ास नहीं लगी, क्योंकि वो क्रीम लगाते ही काफ़ी ज़्यादा स्किन से मतलब पसीना होने लगा, पता नहीं क्यों। हो सकता है वो स्किन के लिए सही हो, पर मेरी जहाँ तक जानकारी है काफ़ी गर्मी लगने लगी थी मुझे फिर। तो इसको 10-15 मिनट तक रख के मैं यहाँ पे धोने चली आई हूँ। तो वॉश कर लेते हैं अपने फेस को, देखिए कितना अच्छा ग्लो आया है। अब लास्ट इसका स्टेप है ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र। ये ना एकदम लग रहा था कि गोल्ड टाइप का, ये पपाया सीड वगैरह से बनाया हुआ है, एकदम लग रहा था हेज़ल नट वगैरह इसमें यूज़ किया गया है, विटामिन ई यूज़ किया गया है। लग रहा था ये कुछ गोल्ड टाइप का है जो स्किन को मतलब instant glow दे रहा था। आप देख रहे हो बहुत ही instant glow दे रहा है। तो आपको कैसा लगा ये फेशियल मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और अगर पार्टी फंक्शन तीज वगैरह में अगर आप घर बैठे करना चाहते हो तो बजट फ्रेंडली है, 176 रुपये में अमेज़न पे आपको अवेलेबल है, मिल जाएगा। नायका पे भी अवेलेबल है, मिल जाएगा। तो ज़रूर कमेंट करके बताना कैसा लगा फेशियल आपको मेरा ये घर बैठे हुए। देखो कितना अच्छा ग्लो कर रहा है। तो चलिए मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.